दोस्तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ क्रिकेट के कुछ ऐसे रेर मुवमेंट्स जो की लाखों में सिर्फ एक बारी होते हैं ये है रेर मुवमेंट्स इन क्रिकेट हिस्ट्री ये है सबसे पहला विडियो जिसमें की एक ही बाल पर दोनों बैट्समेन आउट हो जाते हैं जैसे ही बैट्समेन शॉट लगाता है वो बाल खिलाडी के हाथों से टच होती हुई सीधा विकेट्स को हीट कर देती है और फिर जैसे ही दूसा प्लेयर दोड़ता है विकेट और इस तरीके से एक बाल से दो बैट्समेन एक साथ आउट हो जाते हैं दोस्तो ऐसा बहुत कमबार होता है कि कोई स्पिनर बालर सीधा बाउंसर बाल डाल दे लेकिन ऐसा ही हुआ रसल के साथ में जब उन्होंने स्पिनर गेंदबाश के खिलाफ अपना हेलमेट उतार दि दिया जिसे देखकर हर कोई हरान रह गया दोस्तो इस अगले कैच को क्रिकेट का सबसे लखी कैच भी कहा जा सकता है अफरीदी के शौट मारते ही गेंद पहले बालर के हाथ में जाती है और फिर पास में खड़े बैट्समेंट से टकरा कर फिर से बालर के हाथों में आ जाती है दूसरे एंगल से देखने पर आप साफ तोर पर समझ सकते हैं कि बाल कितनी बार उचलती है लेकिन आखिरकार बालर उसे पकड़ लेता है एक मैच के दोरान एबी डिविलियर्स को बाल सीधा पेट में लगती है और जैसे ही वो नीचे गिरते हैं उनके बैट गलती से स्टम से टकरा जाते हैं और वो कुछ इस तरीके से अजीबो गरीब तरीके से आउट हो जाते है इंग्लेंड वर्सेज पाकिस्तान मैच के दोरान जैसे ही बैट्समेन अबबास ने शौट मारा वो बॉल कैच होनी चाहिए थी लेकिन बॉल स्टुवर्ट ब्रॉड के हाथों से फिसल जाती है लेकिन तबी स्टुवर्ट थ्रो मार कर बैट्समेन को सीधा रन आउट कर देते हैं इसी तरीके से औस्टलिया वर्सेज पाकिस्तान मैच के दोरान शोय बगतर की ये सबसे अजीबो गरीब बॉलिंग भी कही जा सकती है जहां पर वो बॉल फेकते ही बैट्समेन को सीधा हीट विकेट आउट कर देते हैं इस क्लिप में एडम जैमपा अपनी नाग की मदद से बैट्समेन को रन आउट कर देते हैं लेकिन बॉल सीधा उनकी नाग से टकरा कर स्टम्प से हिट करती है और इसी वज़े से उनकी नाग पर भी काफी ज़्यदा चोट आती है और दोस्तों क्रिकेट के हिस्ट्री में ये सबसे अजीबो गरीब रन आउट के रूप में भी गिना जा सकता है श्रीलंका वर्सेज वेस्ट इंडीस मैच के दोरान अचानाखी स्टेडियम में धेर सारी मदुमक्यों का हमला हो जाता है जिसके चलते सबी लोग ग्राउंड पर लेट जाते हैं और सबी अपने आपको ढख लेते हैं दोस्तो इस अगले कैच को क्रिकेट का सबसे बहतरीन कैच भी कहा जा सकता है जहां पर बैट्समैन के मारते ही बॉल हावा में होती है और फिल्डर बाउंडरी के पास में जाकर गिरने वाला होता है लेकिन तबी वो बॉल को उपर उचाल कर नीचे गिर जाता है और फिर इस बॉल को दूर खड़ा एक फिल्डर कुछ इस गजब के तरीके से कैच कर लेता है मैच के दोरान जैसे ही बैट्समैन बाउंडरी की तरफ शॉट लगाता है तबी बीच में एक सीगल आ जाती है और उसे चोट लगती है खेर इससे चोकाता रूख जाता है लेकिन फिर एक प्लेयर इस पंची को उठा कर सुरक्षित ग्राउंड के बाहर रख देता है और फिर कुछी देर में ये सीगल सही सलामत उठ जाती है और स्टेडियम के सभी लोग तालिया बजाने लगते हैं लेकिन दोस्तो अगली ही बॉल पर जैसे ही गेंद फिर से बाउंटर के पास में जाती है ये सीगल भी फिर से एक बार ग्राउंड के अंदर आ जाती है दोस्तो ये वाली क्लिप देखकर आपको गली क्रिकट की याद आ जाएगी जहांपर बॉलिंग करते ही बॉलर को ही फिल्डिंग के लिए भागना पड़ता था एक मैच में भी बैंड स्टोक्स कुछ ऐसा ही करते हैं बॉलिंग करने के तुरंद बात वो बाउंडरी तक बॉल को पकड़ने के लिए भागते हैं बैंड स्टोक काफी तेरी से भागते हैं लेकिन वो बाउंडरी तक पहुँचने से नहीं रोप पाते इस अगली क्ळिप में क्रिस मौरिस फुटबॉल की तरह ही क्रिकेट बॉल को किक मारके बैटस्मैन को रन आउट कर देते हैं दोस्तो इस अगले रेर मुमेंट में बैट्समेन को कुछ अजीबो गरीब तरीके से सीधा 6 रन मिल जाते हैं क्योंकि जब भी बॉल जाकर विकेट कीपर के हेलमेट से टकराती है जब वो नीचे रखा हुआ होता है तो बैट्समेन को सीधा 5 रन मिलते हैं और एक रन इन्हों ने यहाँ पर भाग कर ले लिये थे जिस वज़े से इन्हें एकी बॉल पर 6 रन मिल जाते हैं दोस्तो इस अगले रेयर मुमेंट में जड़े जा कुछ ऐसी बॉलिंग करते हैं कि बॉल जाकर सीधा एमेस दोनी के पैट से टकरा कर विकेट पर लग जाती है और बिना हाथ लगाए ही यहाँ पर बैट्समेन आउट हो जाता है दोस्तो राशित खान के इस पिन बॉल में इतनी ताकत होती है कि स्टम्स के दो टुकड़े हो जाते हैं पाकिस्तान के इंजमा मूल हक इस बॉल पर सबसे गंदे तरीके से आउट हो जाते हैं जिसे की कई सालों तक याद रखा जाएगा ग्लेन मैक्सवेल बैटिंग करते समय कुछ सोच ही रहे होते हैं तबी बॉल सिधा विकेट्स को हीट कर देती है और वो आउट हो जाते हैं ना जाने मैक्सवेल क्या सोच रहे थे लेकिन सिर्फ नजर हटते ही वो सीधा आउट हो जाते हैं तो दोस्तों ये थे क्रिकेट के कुछ ऐसे रेर मूवमेंट्स जिने की लाखों में सिर्फ एक बारी देखा जा सकता है ऐसे ही और इंटरस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल रैपिट इन्फो को सब्सक्राइब कर लिजिए और हमारे चैनल की और भी कहीं सारी वीडियोस को देखने के लिए इन नीचे दियेगे वीडियो लिंक्स पर क्लिक करें